नमस्ते दोस्तों मेरा नाम सीर अजंदर नारोडा है और आज हमारे साथ एक बार फिर अर्चना जैन मैम है वेलकम मैम आज हम इकठा हुआ हैं दोस्तों जीस्टी ओडिट के सीरीज को कांटिन्यू करने के लिए हमने अलड़ी तीन वीडियो रिकॉर्ड की हुई है जीस्टी ओडिट पर यह हमारी चौथी है फोर्थ वीडियो है इन दी रोग और आज हम जैसे कि हमने पहने दो वीडियो तीन वीडियो में किया है हम बैसिकली डिफरेंट आस्पेक्ट्स को हैलाइट कर रहे है जो कि हमारे मेंबर्स को हमारे चार्टर अकॉटेंट को और इकरते समय ध्यान रखना है सर आप शुरू करें उससे पहले मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहूंगी और चाहूंगी that you are actually doing a wonderful job for all of us whosoever, जो भी हम CAs है और जो हम audit के line में हैं यह आप जो different aspects देखते हैं हम सब के पास एकना समय नहीं होता कि हम सारी की सारी notifications को पढ़े या latest updates को पढ़े तो आपके ये जो videos हैं बिल्कुल breezers का काम करते हैं कि बिल्कुल cut shot and crisp में आप पूरा का पूरा हमें चीछे सामने लाके रख देते हो तो उसके लिए really congratulations and I really appreciate all your efforts Thank you, thank you दोस्तों तो हम शुरुआत करते हैं अपने points की जो हमने GST audit में आपके लिए identify की है पहला जो है वो मैं शुरू कर रहा हूं liquidated damages से दोस्तों ये schedule 2 की एक item है जिसमें हम कह रहे हैं कि अगर कोई भी schedule 2 में आपको याद दिला दू जहां पर उनोंने specifically कहा है कि following supplies shall be considered as supply of goods and following shall be considered supply of services तो उसमें supply of services में एक point add किया और उने कि अगर कोई act tolerate कर रहे हैं कोई भी काम आप कर रहे हैं और उसके बदले में कोई भी activity आप कर रहे हैं उसके बदले में कोई consideration ले रहे हैं तो that shall be considered as supply of service तो अगर माली जे किसी contract में एक non-performance clause added है और उस non-performance clause की वज़े से आप कुछ penal penalty receive करते हैं तो that shall be considered as a liquidated damages and that shall be that is taxable under GST आपको ये चेक करना है मैं बार-बार हमेशा कहता रहा हूं दोस्तों कि profit loss के credit side को बहुत minutely check करें क्योंकि जो भी चीस credit side में आ रही है वो अपने आप ही supply है unless it is not specifically exempted or made specifically made entry into schedule 3 or somewhere else otherwise वो supply है and this liquidated damages is one of them taxable as a supply of service and 18% दोस्तों उसके बाद मैं मैं से कहूंगा कि आप आपके पड़े next point चू बहुत आपके वाला है वो है sale of fixed assets fixed assets हाला की business का एक बहुत ऐहम हिस्सा है but during the business, during the course of business हमारे पास ऐसी हमेशा कोई लगो इसाते हैं जब हम हमारे assets को sale करते हैं तो इसको हम दो चीजों बहुते हैं sale of fixed assets आपकी बाकी सारी machinery apart from motor vehicle जब भी आप कोई भी और बाकी fixed assets बेचेंगे तो उनके उपर जो उस नए machine का या जो उस नए fixed assets का rate applicable है वही rate applicable होगा GST के अंदर अब हम बात करते हैं sale of fixed assets that means motor vehicle की specifically motor vehicle की उसके लिए दोस्तों GST में तीन अलग अलग तरह क्या aspects हैं वो motor vehicle जो आपने एक जुलाई 2017 से पहले खरीदी थी लेकिन आप उसको एक जुलाई 2017 से लेके 12 October 2017 तक अगर आप बेचते हैं तो उसके उपर जो भी उस नए motor vehicle का rate है depending upon तो उसका CC वो rate applicable होगा उसके बार 13 October से लेके 13 October 2017 से लेके 24 January 2018 के भीश में अगर आप उसको बेचते हैं जो कहती है 65% of the applicable rate यानि जो भी आपका tax rate है उसका 65% उसके उपर applicable होगा अगर आप उसको इस पीरेट के दौरा बेचते हैं अगेन एक और नहीं नोटिफिकेशन है जिसमें क्या नए अमेंडमेंट आया उसका नाम का margin scheme यानि अगर आप कोई भी motor vehicle 25 January 2018 से लेके आज तक क्योंकि ये नोटिफिकेशन आज भी वैरीड है आज तक अगर आप बेचते हैं तो उसके ये कहता है कि 12% और 18% से उपर अगर आपका कोई भी tax rate बनता है तो वो exempt है यानि आपके आप जो दो tax rate freeze कर दिये गए हैं depending upon the cubic cc of your car they are 12% और 18% in case of motor vehicle तो प्लीज आप इसका जरूर धान रखियेगा कि fix assets को हमेशा आपने दो तरीकों में बाटके उसको उसके बाद उसका जो भी treatment हो चेक करना दोस्तों while performing audit हमें हमेशा देखना होता है कि sale of fixed assets तो नहीं किया सैसी ने तो अगर sale of fixed assets है, car है तो जो मैं आपने बताया कि तीन scenario ने इसके एसके साब से वो tax आपको चेक करना है अब हमने sale कर दी और एक जो सबसे important aspect है जिसके ओपर इतनी सारी UN क्राय है trade के अंदर वो है refund यानि अगर आपने ITC का refund file करा है या avail कर रहे है और उसको अब आप file करेंगे तो आपको बहुत ध्यान रखना है July, August और September के 3 महीने क्योंकि उस दोरान higher rate of duty drawback, all India rate applicable थे तो अगर आपने higher rate of duty drawback का benefit avail करा है तो प्लीज आप इस बिलकुल ensure कर लिजेगा कि आपके पास C और I का credit avail नहीं होना चाहिए ठीक है difficulty थी पोर्टल में तो बहुत सारे लोग उसको उस टेम पर reverse नहीं कर पाए थे बड़ जैसे ही आपकी वो difficulty दूर हो गई है जब C और S अलग-अलग reverse होने लगे तो प्लीज आप ensure कर लिजी कि आपने C और I को जो है वो reverse कर दिया हो और जब आपने high rate of duty drawback avail करा है तो SGST Act कहता है कि आप फिर भी SGST portion जो भी आपको उस दौरान की purchases यानि inputs के उपर आपका SGST portion था आप उसका refund easily claim कर सकते हो July August और September में उसके बाद 1 October से आपके उपर कोई ऐसी पाबंदी नहीं थी क्योंकि high rate of duty drawback जासी कोई चीज रही नहीं थी उसके बाद बात आती है CES की तो अगर export of goods है उस goods के उपर अगर आपकी CES की भी applicability है तो जैसे आपका CS और IE का आपको benefit allowed है और refund claim करने के लिए उसी तरीके से आप CES का भी refund easily claim कर सकते हैं आपको बस ये चेक करना है कि जो आप refund claim कर रहे हो जिस भी taxable supply के उपर वो आपकी बिल्कुल zero rated supply की ambit में fall कर दी है या नहीं कर दी यानि कहीं आपने deemed export को zero rated समझ के आपने refund application file नहीं कर दी है क्योंकि उसके लिए बिल्कुल treatment altogether separate है जिरो rated supply का मतलब है सिरोफ और सिरोफ एक्सपोर्ट ऑफ गोड्स और सर्विसेज और सप्लाइज तू एक्सिरफ ये दो हैं जो zero rated में आएंगी इसके अलाबा और कुछ भी नहीं आएगा और जब आप zero rated supply की बात करेंगे तो आपको सारे के सारे प्रोविजन जिसको आपको चेक करना है वो आपको मिलेगे IGST Act में क्योंकि zero rated supply नाम की जो चीज़ है वो defining IGST Act में है और कहीं उसकी definition है लगी अब हम जहां बात कर रहे हैं zero rated supplies की और जहां SEZ की बात आती है तो SEZ को जो भी आपकी supplies जा रही है वो हमेशा और हमेशा as per your IGST Act क्याता है इंटर स्टेट रहेगी चाहे आपका SEZ सेम स्टेट में ही क्योंना फॉल करता हो और उसके लिए भी लेटेस्ट अमेंडमेंट भी आई है कि क्योंकि hotel accommodation services की उपर एक specific है section 12 के अंदर उसको define करा गया है कि वो जिस स्टेट में आपका hotel accommodation यानि इमोवेबल property होगी वो स्टेट उसके service माना जाएगा तो 100% C plus S की activity आती है लेकिन अगर वही hotel accommodation SEZ को supply करता है तो अगें वो आई चार्च करेगा क्योंकि वो SEZ के लिए क्योंकि हमारी शायदे रवास रूली प्या चुक्कियों कर जोग बात करती है कि specific will always prevail over general तो hotel accommodation के case में भी SEZ है तो वो interstate supply की मानी जाएगी अब बात करते हैं सर दोस्कों हम एक export of services के export of services में उमें सबसे ज्यादा दो जीजों का ध्यान रखना है और वो हमारी place of supply कहां में है second हमारी foreign remittance आ रही है या नहीं आ रही है तो जब यह दोनों condition fulfill होती है तब हमारी export of service आती है अगें आप जब इस current year के बात करोगे तो एक नई amendment आ चुकी है जिसमें ही जो place of supply के साथ साथ जो FIRZ यानि foreign import remittance की जो बाती वो हटा दी गई है अगर आप INR में भी लेके आते हो तो भी आपकी export of service माल नी जाएगी अगर आपका place of supply या place of provision of service out of India होता है दोस्तो लेकिन 31 मार्च तक के audit के लिए हमें चेट करना है कंपलसर लिए कि convertible foreign exchange में पैसा आया या नहीं आया according to the permitted time limit of the RBI and BRC is important BRC is back with organization certificate is very important friends continuing the point की profit loss के credit side में जैसे मैंने dividend और interest income की बात कही जैसे कि माली जे dividend आ रहा है या interest आ रहा है तो dividend क्या taxable है interest क्या taxable है interest दोस्तो supply तो है लेकि उसको exempt किया गया है अगर माली जे आपकी कोई HD है आपकी SSC की कोई HD है उसके उपर उसको ब्याज मिल रहा है तो that shall not be considered as a supply taxable supply that is a supply because that is exempt supply dividend अगर उसको मिल रहा है profit loss में नजर आ रहा है आपको dividend is basically not at all supply itself तो aggregate turnover जब calculate करेंगे तो interest को तो आप aggregate turnover में जोड़ोगी लेकिन dividend को aggregate turnover में नहीं जोड़ोगी क्योंकि dividend is not a supply itself उसके बाद turnover जो aggregate turnover की हम बात करते हैं तो aggregate turnover को calculate अगर माल लीजे commission agents की हम बात करते हैं तो commission agents की aggregate turnover कैसे determine होगी compulsory registration की requirement है section 24 में उनके लिए अगर कोई भी commission agent is receiving the goods on behalf of the principle then he has to take compulsory registration under section 24 otherwise turnover जो होगी वो जो aggregate turnover उसकी commission received होगी जो की उसको commission मिलती है for arranging facilitating supply or sale of goods of the principle इसी तरह जगे मालीजे आर्टिय की बात करते हैं कच्चे आर्टिय की बात करते हैं पक्य आर्टिय की बात करते हैं और अगर वो agriculturalist के goods को marketing market में बिकवाता है और खुद risk and reward उस तक transfer नहीं होते goods के जो risk and reward है वो they shall continue belonging to the agriculturalist in that case he receives only his commission और जो payment आती है वो directly agriculturalist को मिलती है there and then promptly तो उस case में भी उस आर्टिय की जो turnover है वो सिरफ वो commission portion ही consider किया जाएगा हागे में हम आप बताएं अब बात करते हैं accounts and records की business है accounts and records को बनाने ही है तो जो हम normal due course और business में accounts and records बनाते हैं वो तो बनेंगी बनेंगी but अब GST है तो obviously वीक list है और जो हमारी addition हो गई है कि हमें और के additional accounts and records maintain करने है उसमें आता है कि आपका export and import और उसका RCM import का RCM इसका आपके पास एक register होना चाहिए stock register तो हम सबको पता ही होना ही चाहिए अगर goods का मामला है तो advance अगर आपने receive करा है उसका भी आपके पास एक maintain करा हुआ होना चाहिए proper record के अंदर tax payable, tax payable register आपके पास होना चाहिए आपके suppliers की detail होनी चाहिए recipients की detail होनी चाहिए go-downs की details होनी चाहिए additional place of business की details होनी चाहिए जहाँ पे भी आप अपने goods को store करते हैं, intrinsic store करते हैं या otherwise आपके FG के store है या FGs के कोई go-downs है तो उसका भी आपके पास proper record maintain होना चाहिए उसके बाद आपका जो भी records maintain करें वो place of business में होने चाहिए और additional place of business में भी आपके सारे accounts and records होने चाहिए बहाँ पे, agents को भी अब बोल दिया गया है कि आप भी पुरा का पुरा अपना proper maintain करोगे records का goods and services जो भी आपने procure करी है अपने बहाँ पे या किसी और के बहाँ पे तो आपके पास उसका पुरा का पुरा record maintain होना चाहिए monthly production जो आपकी जो भी production account है उसके भी आपके पास पुरा का पुरा record maintain होना चाहिए work contractors को भी बोल दिया गया है कि अब आप उसको पुरा proper record करोगे अपनी payments के लिए recipes के लिए जो भी आपके पास टॉक आ रहा है चाहिए वो FOC आ रहा है चाहिए वो आप रकुर करोगे आपको उसका proper maintain करना है एक proper record के अंदर then जो owners है यानि वेरहाउजर के जो owners है या गोडाउस के जो owners है उनको भी एक mandatory डाल दिया गया कि आप भी proper अपने या record maintain करोगे कौन से goods stock आपने store करें है वहाँ पे और किस के लिए store करें है और किस के लिए store करें है अब एक transporter के ऊपर भी बात डाल दी गई है कि उसको भी proper record maintain करनी है वो कौन कौन से goods का transportation कर रहा है वो किस के लिए transportation कर रहा है दोस्तों accounts and records के rules 56, 57, 58 है आप जान दीजेगा ये सिरफ reference purposes के लिए जितने भी उन्हें नाम लिए Interestingly transporters की बात मैं आपने कही एक और बात मैं आपको highlight कर देने चाहता हूं जो service providers है उन्होंने while providing the services goods कितने use किये उसका भी उन्हें separate record रखना है हम सारे chartered accountants के लिए ये बात relevant है हमें भी ये record maintain करना है उसके बाद बात आती है reversals की दोस्तो rule 42 और rule 43 दो important rules है जो हमें ध्यान रटने है audit करते समय हर audit का हर client का क्योंकि यहां पर section 18 का reference में देना चाहूंगा जब हम business और non-business दोनों purposes के लिए ITC करते हैं हम business taxable supplies भी करते हैं exempt supplies भी करते हैं तो उस case में rule 42 में बहुत detail में एक process है detail है असा थोड़ा लंबा है लेकिन मुश्किल नहीं दोसको एक पर याप पढ़ेंगे तो बहुत असानी से समझ जाएंगे अधिमेटिकल कालकुलेशन तो आपको लेकिन हर केस में rule 42 अपलाई करना है क्योंकि कुछ common credits भलेही आप non-business activities के लिए उस नहीं कर रहे हैं भलेही आप exempt supplies नहीं है आपकी 100% acceptable supplies है फिर भी आपको कुछ common credit को compulsorily 5% of that common credit shall be required compulsorily reverse to friends तो आपको ध्यान रखना है rule 43 में capital goods की reversal है और एक reversal और है दोस्तों और वो है 180 दिन की payment की reversal अगर आपने value of supply plus tax as recipient supplier को 180 दिन में value of supply plus tax दोनों पे नहीं किया तो आपको जो भी credit आपने लिया उसको reverse करना है अगर आपने proportionate ली pay किया है तो proportionate credit reverse आपने कर देना है जितना बचा वो उतना reverse कर देना है और ब्याज के साथ reverse करना है बस आपकी knowledge के लिए बता रहे हैं दोस्तों कि amendment act में ब्याज की preposition को अठा दिया गया है आपने reversal तो करना है लेकिन ब्याज अट जाएगा लेकिन 31 मार्च तक आपको ब्याज भी लगाना है उसके उपर आखरी जो बात है TDS TCS के provisions है दोस्तों अभी तक अवेंज में है तो उनको चेक करने की या ध्यान गटने की अभी फिलार कोई जरूर नहीं है दोस्तों फिलार आज के वीडियो में इतना ही हम लोग जो तो फर्तर और इसके उपर और बाते करते रहेंगे अर्चला मैं का थैंक्यू और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए प्लीज हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू वेरी मुच ट्रेंस